दोस्तों आज की इस वीडियो में लोग जानेंगे facebook group me dp kaise lagaye। तो आइए जानते हैं। इसके लिए सबसे पहले फेसबुक ऐप को ओपन कर लेते हैं। ठीक है दोस्तों, facebook group में जो डीपी की बात है तो दो तरह से डीपी आपको देखने को मिलता है। चलिए मैं बताता हूँ। सबसे पहले ये जान लीजिए, आपको अगर हम किसी ग्रुप को ओपन करते हैं, किसी ग्रुप को सर्च करते हैं, जैसे मान लीजिए मैं यहाँ पर सर्च किया, ठीक है, आयातुल कुर्सी, ये ग्रुप मैंने सर्च किया। ठीक है, तो अभी देखिए ये ग्रुप है। इसके अलावा मैं इसको सर्च ही करता हूँ, आयातुल कुर्सी। ठीक है, आयातुल कुर्सी, और इसको सर्च करने के बाद अभी आपको दिखाएंगे ना, तो यहाँ पर देखिए ये जो ग्रुप है ये मेरा ही ग्रुप है, ठीक है ना। लेकिन ये जो डीपी दिख रहा है तो एक्चुअली में ये डीपी नहीं होता है, ये होता है कवर फोटो। अगर मैं विजिट करता हूँ इस पर तो यहाँ पर देखिए ये कवर फोटो होता है, ठीक है ना। लेकिन कई लोग सोचते हैं ये जो डीपी है इसको हम चेंज करना है, तो अगर आपको ये चेंज करना है तो आपको कवर फोटो पे क्लिक करके इसको चेंज कर सकते हैं। यहाँ से जैसे मान लीजिए अपलोडेड फोटो में जाके यहाँ से कोई फ़ोटो लेके आप सेलेक्ट उसको बना सकते हैं डीपी। लेकिन अगर वहीं पर अगर माने ये वाला डीपी चेंज करना है तो ये वाला डीपी आपको चेंज करने के लिए क्या करना होगा, तो इसके लिए यहाँ से बैक होना होगा। और बैक होने के बाद क्या करना है, आपको सीधे अपने प्रोफाइल पे जाना है। और जब आप ये वाला प्रोफाइल फ़ोटो चेंज करेंगे वो ऑटोमेटिक वहाँ से डीपी चेंज हो जाएगा। तो हम फ़ोटो पे क्लिक किए और यहाँ से सिलेक्टेड प्रोफाइल पिक्चर पे क्लिक करते हैं। और क्लिक करने के बाद यहाँ पर बहुत सारे फ़ोटो हैं, जो फ़ोटो आप सेलेक्ट करना सेलेक्ट कर लीजिएगा। जैसे यहाँ से क्लिक करके या कैमरा रोल से क्लिक करके गैलरी से फ़ोटो सेलेक्ट करते हैं। वहीं पर फ़ोटो फॉर you पे क्लिक करके, ऑफ you पे क्लिक करके जो भी फ़ोटो आपने फेसबुक पर अपलोड किया है उसमें से कोई सा भी फ़ोटो ले सकते हैं। तो अभी के लिए मैं अपने ग्रुप से ही अपने अकाउंट से ही फ़ोटो ले लेता हूँ। Then save पे क्लिक कर दिया। अब हमारा यहाँ से फ़ोटो चेंज हो चुका है, ठीक है ना। ये जो डीपी है यहाँ पर हमारा फेसबुक का डीपी चेंज हो चुका है। अब इसके बाद चलते हैं बैक और चलते हैं फिर अपने ग्रुप में। यहाँ पर ग्रुप का जो ऑप्शन है ग्रुप पे क्लिक करते हैं। इसके बाद your group में, और यहाँ पर जब नीचे स्क्रॉल करेंगे तो यहीं पे देखिए ये जो ग्रुप है आयातुल कुर्सी, ठीक है ना। हम इसको ओपन करते हैं। ओपन करने के बाद यहाँ पर देख सकते हैं जो ग्रुप का डीपी है वो चेंज हो चुका है। ग्रुप का डीपी नहीं होता ये आपके फेसबुक अकाउंट का डीपी होता है, ठीक है ना। इसके अलावा अगर आपको ये वाला डीपी चेंज करना है, जो इसको कवर फोटो डीपी कहते हैं, इसको एडिट पे क्लिक करिएगा। एडिट पे क्लिक करने के बाद अपलोड फोटो पे क्लिक करके आप अपने गैलरी से जो भी फोटो सेलेक्ट करेंगे वो वहाँ पर सेलेक्ट हो जाएगा। तो इस तरह करके आप बहुत ही आसानी से facebook group me dp change कर सकते हैं।
अगर इस वीडियो से रिलेटेड कोई सवाल है तो कमेंट में पूछ सकते हैं। अगर आपको ये वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगी है तो लाइक करें, शेयर करें। अगर इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें। सो that C today. मिलते हैं अगली वीडियो के साथ, तब तक के लिए good bye and take care.